Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्लास 11th का जो physics का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोगों के लिए यहाँ पर मैं चैप्टर वाइज, अ, लेकर आई हूँ, तो ये सारे क्वेश्चंस कर लेना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में अब बहुत ही कम टाइम रह गया है और आपके लिए ज़रूरी है कि आप सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पे ही फोकस करें ताकि आप बहुत ही कम टाइम में ईजिली अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। तो जो हमारा पहला चैप्टर है जो कि आपके एग्जाम में आ रहा है, that will be your units and measurement. तो यूनिट्स एंड मेजरमेंट में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको करनी है that will be your significant figure. Significant figure आपको अच्छे से पता होनी चाहिए कि किस तरीके से निकाला जाता है। इस पे बेस्ड एक दो क्वेश्चन आप ज़रूर प्रैक्टिस करके जाएंगे लास्ट मोमेंट पे। नेक्स्ट है आपका डायमेंशनल फार्मूला। डायमेंशनल फार्मूला देखो, इसका क्वेश्चन आना ही आना है, चाहे जो भी हो जाए, और इसकी जो एप्लीकेशन है वो भी आपको अच्छे से आनी चाहिए। एरर वाला जो टॉपिक है वो CBSE ने डिलीट कर दिया है, तो जितने भी CBSE के स्टूडेंट हैं वो एरर वाले टॉपिक को नहीं करेंगे, लेकिन और स्टूडेंट जो है वो एरर वाले टॉपिक को डेफिनेटली करके जाएंगे। नेक्स्ट आपका चैप्टर है motion in a straight line. तो इस चैप्टर में जो चीज़ आपको करनी है that will be your basic differentiation and integration आपको अच्छे से आना चाहिए। इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी आपको निकालनी आनी चाहिए। वीटी और एसटी ग्राफ बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे बेस्ड क्वेश्चन तो डेफिनेटली हर साल आता है, एग्जामिनर का फेवरेट टॉपिक है और क्वेश्चन भी है, तो ये आपको करके जाना है। नेक्स्ट है derivation of equation of motion of calculus method. तो आपको जो इक-, अ, मतलब मोशन के जितने भी डेरिवेशंस हैं इक्वेशन ऑफ मोशन के, उसके कैलकुलस मेथड से भी आपको निकालना आना चाहिए। तो इसका डेरिवेशन अच्छे से कर लोगे आप लोग। उसके बाद जो नेक्स्ट, अ, चैप्टर है मोशन इन अ प्लेन, उसमें आपको addition and subtraction of vector करना आना चाहिए। यूनिट वेक्टर किस तरीके से किसको कहते हैं ये चीज़ें पता होनी चाहिए। स्केलर एंड वेक्टर प्रोडक्ट जो होता है वो आपको करना आना चाहिए कि अगर स्केलर और वेक्टर का प्रोडक्ट किस तरीके से होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसी चैप्टर का, that will be your projectile motion. इसके सारे के सारे डेरिवेशन आपको आने चाहिए, प्लस इस पे बेस्ड न्यूमेरिकल करना भी आपको आना चाहिए। नेक्स्ट चैप्टर है लॉज ऑफ मोशन। तो देखो लॉज ऑफ मोशन में जितने भी न्यूटन्स के लॉज हैं सारे के सारे लॉज आपको अच्छे से पता होने चाहिए और उस पर बेस्ड अगर कोई न्यूमेरिकल आता है तो वो भी आपको पता होना चाहिए। Inertia, inertia and impulse force, ये भी आप लोग कर लोगे कि इनर्शिया क्या होती है, इम्पल्स का क्या फॉर्मूला होता है, कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम का जो है आपको पता होना चाहिए किस तरीके से डेरिवेशन होता है, recoil of gun and laws of friction, ये सारी चीज़ें अच्छे से कर लोगे। स्टैटिक एंड काइनेटिक फ्रिक्शन भी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और क्वेश्चन भी है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें बर्क एंड, अ, वर्क एनर्जी एंड पावर वाले चैप्टर की, तो इसमें देखो आपका जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है work done by the variable force निकालना आपको आना चाहिए। Work energy theorem very very important topic, इसको तो कोई भी बच्चा स्किप नहीं ही करेगा। और उसके साथ ही आपको पोटेंशियल एनर्जी ऑफ स्प्रिंग का जो है डेरिवेशन आना चाहिए। Conservative and non conservative force वाले टॉपिक को भी आप अच्छे से कर लेंगे। Elastic and inelastic collision जो है वो आपको बहुत ही अच्छे ढंग से निकालना आना चाहिए। इसके बाद अगर बात करें नेक्स्ट चैप्टर की सिस्टम ऑफ पार्टिकल, तो उसमें सेंटर ऑफ मास जो है वो बहुत ही ज़्यादा अपने आप में इंपॉर्टेंट है। उसमें भी रॉड पे बेस्ड ना आपका न्यूमेरिकल भी आ सकता है और रॉड के सेंटर ऑफ मास की डेरिवेशन भी आ सकती है, तो ये दोनों ही चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती है। उसके बाद जो एंगुलर मोमेंटम है वो आपको अच्छे से निकालना आना चाहिए। मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी आप लोग अच्छे से कर लेंगे। उसके बाद जो ग्रेविटेशन वाला चैप्टर है, देखो वो छोटा सा चैप्टर है और बढ़िया सा चैप्टर है, और ग्रेविटेशन वाला चैप्टर लाइक आपको आना ही आना चाहिए अगर आप चाहते हो कि आप ट्वेल्थ में अच्छा स्कोर करो, तो कोशिश करना कि इसके सारे के सारे टॉपिक और क्वेश्चंस आप लोग कवर कर पाएँ। इसके साथ ही जो आपका नेक्स्ट चैप्टर है मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ सॉलिड, ये काफ़ी छोटा चैप्टर है, तो आप लोग इसके और टॉपिक्स ही कर लो तो अच्छा रहेगा। कोई ज़्यादा टॉपिक नहीं है, स्ट्रेस स्ट्रेन और थोड़ा बहुत रिलेशन है, that's it. तो इस चैप्टर को कोशिश करो कि पूरा पूरा कर लो। मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ फ्लूइड वाले चैप्टर में देखो पास्कल लॉ अपने आप में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर स्टार मार्क कर लो। विस्कोसिटी एंड स्टोक्स लॉ भी आपके एग्जाम में आता है। बर्नौलीज थ्योरम तो बहुत बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको तो कोई भी बच्चा नहीं छोड़ के जाएगा। उसके बाद सरफेस टेंशन वाला जो टॉपिक है वो भी आपको कर लेना है। एंड लास्ट टॉपिक जो कि इस चैप्टर में करना है that will be your capillary tube and bubble. Bubble में आपको सारे तरह के पॉसिबल डेरिवेशन अच्छे से आने चाहिए। थर्मल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर की बात करें तो हीट एंड थर्मल एक्सपेंशन, इस पे बेस्ड क्वेश्चन आपको आना चाहिए। सी पी एंड सी वी में relation C P minus C V is equals to R, ये रिलेशन का डेरिवेशन आना चाहिए। स्पेसिफिक हीट आपको निकालना आना चाहिए। Change of state and Stefan's law अच्छे से आप लोग कर लेंगे। उसके बाद जो थर्मोडाइनमिक्स वाला चैप्टर है उसमें आपको लॉज ऑफ थर्मोडाइनमिक्स अच्छे से आना चाहिए। Zeroth law, first law, second law, isothermal and adiabatic process पे बेस्ड क्वेश्चन आपको करने हैं। साइक्लिक प्रोसेस करनी है। काइनेटिक थ्योरी में आपको पॉस्टुलेट करने हैं काइनेटिक थ्योरी की। आर एम एस स्पीड आपको निकालनी आनी चाहिए। इसके साथ ही जो लास्ट आपको तीन और टॉपिक्स करने हैं, डिग्री ऑफ फ्रीडम करना है, ठीक है, law of equipartition of energy करना है और मीन फ्री पाथ का डेरिवेशन आपसे पूछ लिया जाता है और बेसिक डेफिनेशन बेसिकली आपको आना चाहिए, तो वो आप अच्छे से कर लेंगे। उसके बाद जो ऑसिलेशन वाला चैप्टर है वो बहुत बड़ा चैप्टर है, तो उसमें ज़्यादा आप मत करिए, एस एच एम तो एटलीस्ट कोशिश कीजिए कि आप कर लें। और उसके साथ ही जो सिंपल पेंडुलम का डेरिवेशन है टाइम पीरियड का, वो बहुत अच्छे ढंग से आपको आना चाहिए। अब लास्ट चैप्टर पे हम लोग आ चुके हैं वेव्स वाले चैप्टर पे, तो ये भी चैप्टर काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड सा है, लेकिन इसमें कुछ चीज़ें आप कर सकते हो, जैसे कि लॉन्गिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्स वेव में डिफरेंस क्या होता है, वेव्स की सुपरपोजिशंस किस तरीके से होती हैं और वेव्स इन द स्ट्रिंग वाला जो टॉपिक है वो भी आप अच्छे से कर लेंगे। तो देखो इतने क्वेश्चंस आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं जो कि फ़िज़िक्स में आपको करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप चाहते हैं कि आपके अच्छे खासे मार्क्स आ जाएँ फ़िज़िक्स में, तो अगर ये सारे टॉपिक आप करते हैं तो आपके बहुत ही बढ़िया और गजब मार्क्स आ जाएंगे। तो देखो ये सारे क्वेश्चंस कर लेना और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना। And thank you, thanks for watching my video.